अब इसके बाद हम जानेंगे डैगर का सिंबल बनाना, ठीक है। तो डैगर का सिंबल बनाने के लिए हम फिर से ऑल्ट बटन दबा करके रखेंगे। पहले इसको हटा देते हैं, सॉरी इसको हम हटा दिया। अब डैगर का, डैगर का सिंबल बनाने के लिए हम ऑल्ट बटन दबा करके रखेंगे और उसके बाद हम टाइप करेंगे यहाँ पर न्यूमेरिक कीपैड साइड में ज़ीरो वन थ्री फोर, और जब हम ऑल्ट बटन छोड़ेंगे तो ये देखिए डैगर का सिंबल बन गया।